नमस्कार, स्वागत है आपका India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। 1975 में लगाए गए आपातकाल यानी emergency को आज पूरे 48 साल हो चुके हैं। emergency के दौरान हुई सख्ती को लेकर सियासी विवाद होता रहा है। 48 साल बीत जाने के बाद भी उस दौर को यादें उस वक्त के विपक्ष के नेताओं के जहन में आज भी ताजा है। बता दें कि उस वक्त कांग्रेस और इंदिरा गांधी के विरोधी रहे प्रदर्शन प्रदेश और देश के प्रमुख विपक्षी नेताओं को आंतरिक सुरक्षा के खतरे का हवाला देते हुए जेल में डाल दिया गया था और उस दौरान इंदिरा गांधी के विरोधी कांग्रेस के नेताओं तक को जेल भेज दिया गया। जयपुर और ग्वालियर के पूर्व राजघराने से जुड़े नेताओं को भी आपातकाल में लंबे वक्त जेल में बिताने पड़े थे। पूर्व सीएम vasundhara raje की मां और तत्कालीन सांसद विजय राजे सिंधिया और जयपुर राजघराने की गायत्री देवी एक साथ तिहाड़ जेल में रही थी। बता दें कि मौजूदा कांग्रेस महासचिव जितेंद्र सिंह के पिता प्रताप सिंह की आपातकाल में हुई रहस्यमयी मौत आज भी पहेली बनी हुई है। पूर्व सीएम vasundhara raje की मां विजय राजे सिंधिया ने अपनी आत्मकथा राजपथ से लोकपथ पर में आपातकाल के दौरान हुए दुर्व्यवहार, कांग्रेस नेताओं के कारनामों और उस वक्त की घटनाओं का विस्तार से जिक्र किया है। बताते चले कि आपातकाल लगते ही उस वक्त के विपक्ष के नेताओं को अरेस्ट कर लिया गया था। जो बच गए थे उनकी तलाश में पुलिस लग गई। विजय राजे सिंधिया उस वक्त जनसंघ का सांसद थी। जनसंघ ही बाद में आगे चलकर 1980 में भारतीय जनता पार्टी यानी bjp बना था। जिस वक्त आपातकाल लगा वो दिल्ली में ही थी। दिल्ली में वो अपनी परिचित डॉक्टर के घर, वहां उनके घर निकलने के बाद पुलिस का छापा पड़ा। बताते चले कि पुलिस ने एक एक कमरा छान मारा, यहां तक कि छत पर चढ़कर पानी की टंकियां तक विजय राजे की तलाश की। गिरफ्तारी के लिए पुलिस वालों को नेताओं की लिस्ट दी गई और 25 जून को emergency लगते ही सभी विपक्ष के नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस मुख्यालय को मैसेज दिया गया कि तैयार रहना है, ये नहीं बताया गया कि किसके लिए तैयार रहना है। बता दें कि रात 12 बजे पुलिस को ऑर्डर दिया गया कि सुबह होने से पहले ही विपक्ष के नेताओं को अरेस्ट करना है। पुलिस अफसरों को लिस्ट दी गई। लिस्ट में शामिल नेताओं को 4 घंटे के अंदर अरेस्ट करना था। ज्यादातर नेता रात को अरेस्ट कर लिए गए, लेकिन कई नेता बच गए और अंडरग्राउंड होकर काम करते रहे। अब आपातकाल के दौरान ग्वालियर में सिंधिया महल पर कई दिनों तक आयकर और आबकारी के छापे मारे गए थे।
अलवर रियासत के तत्कालीन राजा प्रताप सिंह और सिंधिया राजघराने के बीच अच्छे रिश्ते थे। विजय राजे ने अपनी आत्मकथा में लिखा कि आपातकाल के दौरान वो एक बार उनकी बेटी यशोधरा से मिलने आए तो उन्हें सिंधिया महल में आयकर छापे के बारे में बताया गया। बता दें कि प्रताप सिंह ने यशोधरा से कहा कि आखिर इन लोगों को तुमने सिंधिया के राजप्रसाद में आने क्यों दिया? उन्हें तुम्हें किवाड़ बंद कर लेना चाहिए था। पहरेदारों से कह देती कि इनमें से किसी को भी अंदर ना आने दिया जाए। इसके बावजूद अगर वो नष्पिशाच भीतर घुसने की कोशिश करते तो उन पर अपने कुत्ते छोड़ देने चाहिए थे। प्रताप सिंह ने आगे कहा कि यशोधरा, एक बात बता देता हूँ कि ये लोग अगर हमारे महल पर छापा डालने के लिए आए तो मैं इनमें से एक को भी नहीं छोड़ूंगा, नतीजा चाहे जो भी हो। बता दें कि कुछ दिनों बाद प्रताप सिंह के घर पर छापा डाला गया। उन्होंने वैसे ही किया जैसे यशोधरा राजे ने कहा। उन्होंने घर की तलाशी लेने आए अधिकारियों पर पालतू कुत्ते, हाथियों और चीतों को छोड़ दिए। आपातकाल के दौरान अलवर के फूलबाग में प्रताप सिंह के आवास की लाइट और पानी के कनेक्शन काट दिए गए थे। पहले छापा मारने आए अफसरों पर जब हाथी छोड़े गए, इसके बाद सख्ती की गई। विजय राजे ने लिखा कि पुलिस ने चारों तरफ से उनका मकान घेर लिया था। पानी के बिना उनका जीना दूभर हो गया। एक हफ्ते तक ऐसा ही चलता रहा। पानी के बिना उनके पालतू जानवर तक बेहाल हो गए। ऊपर से पुलिस का दबाव अलग। प्रताप सिंह और उनकी एसीडी प्रताप सिंह के मित्र भी थे। नौकरों ने सोचा दोनों पूजा करने के लिए अंदर गए होंगे, तभी गोलियां दागने की आवाज नौकरों ने सुनी। दो गोलियां एक साथ चली। नौकर दौड़कर अंदर गए और देखा प्रताप सिंह और उनकी एसीडी खून से लथपथ फर्श पर पड़े थे। दोनों ने सिर छेद कर दो गोली आर पार निकाल दी। बता दें कि आपातकाल के दौरान जयपुर की पूर्व महारानी गायत्री देवी और विजय राजे सिंधिया को तिहाड़ जेल में रखा गया था। दोनों को अलग-अलग वक्त अरेस्ट किया गया। विजय राजे ने कहा कि तिहाड़ जेल में कैदी के तौर पर पीला कार्ड दिया गया था। 3 सितंबर 1975 को उन्हें तिहाड़ जेल लाया गया था। कार्ड के आंतरिक सुरक्षा के लिए खतरा उत्पन्न करने के अपराध में बंदी बनाने का उल्लेख था। विजय राजे ने लिखा कि जयपुर की राजमाता गायत्री देवी मुझे वहां मिली। हम दोनों ने एक दूसरे को झुककर अभिवादन किया और नमस्कार करने के लिए हाथ जोड़े। हम दोनों ऐसे मिल रहे थे मानो किसी समारोह में मिल रहे हों। गायत्री जी मुझे देखकर चौंकी, आश्चर्य प्रकट करते हुए उन्होंने कहा, तो आखिर आपको भी यहाँ ले ही आया गया। तिहाड़ जेल नहीं है, यहाँ धरती का नरक कुंड है और इस नरक कुंड में वो लोग धकेल दिए गए हैं जिन्हें तपोबल से इंद्राजी का सिंहासन डिग रहा था। जेल की पुरानी कचहरी वाला एक कमरा गायत्री देवी को दिया गया था। उससे लगाकर एक बरामद किया और उसके पास वाले कमरे में मुझे रखा गया। हमको एक ही शौचालय उपयोग में लेना पड़ता था, वहां नल तक नहीं था। जमीन में एक सुराग भर गया था जिससे जेल के सफाई कर्मी एक दिन में दो बार आकर एक दो बाल्टी पानी डाल देते थे। टॉयलेट के नाम पर बस इतनी ही व्यवस्था थी।
फिर भी हम उन महिलाओं की तुलना में अपने को सौभाग्यशाली समझ रही थी जिनकी कोठरियों में टॉयलेट नहीं थे। तिहाड़ जेल में जगह जगह पर गंदगी का ढेर जमा रहता था। दुर्गंधयुक्त हवा में घुटन महसूस होती थी। भोजन के वक्त थाली पर भिनभिनाती मक्खियों को लगातार दूसरे हाथ से उड़ाना पड़ता था। कानों में कीट पतंगों की आवाजें गूंजती रहती थी। विजय राजे सिंधिया ने आपातकाल में जेल जाने के बाद vasundhara raje के साथ उनकी तीन बेटियों तक को उनके लोकेशन के बारे में नहीं पता था। उस दौर में vasundhara raje ने उन्हें जेल से छुड़वाने के लिए खूब कोशिश की। vasundhara raje की बहन उषा राजे इंदिरा गांधी से मिलने में कामयाब हो गई। विजय राजे का जिक्र छेड़ते ही इंदिरा गांधी ने नाराज होकर कहा कि उन्हें तस्करी के मामले में अरेस्ट किया गया है। बता दें कि गांधी परिवार के एक मेंबर से vasundhara raje को करना पड़ा था अपमानजनक बर्ताव का सामना। vasundhara raje ने आपातकाल के दौरान विजय राजे को छुड़वाने के लिए अपने संपर्कों का इस्तेमाल करके खूब कोशिश की, लेकिन कोई इंदिरा गांधी को नाराज करने का साहस नहीं कर पा रहा था। विजय राजे ने अपनी जीवनी में लिखा है कि vasundhara raje दिल्ली में अनेक लोगों को जानती थी, इनमें से कई ऊंचे पदों पर थे। वसुंधरा का उनके यहाँ आना जाना रहता था। सामान्य दिनों में उन्हें जब भी किसी मुश्किल का सामना करना पड़ता था, सभी उनकी सहायता के लिए आगे आ जाते थे। राजीव गांधी से भी उनके अच्छे परिचय थे, लेकिन मेरी रिहाई के लिए वो अनुकूल व्यक्ति नहीं थे। कुछ केंद्रीय मंत्रियों और वरिष्ठ अधिकारियों को भी वो जानती थी, पर इनमें से एक भी इंदिरा जी के को, को भाजन बनना नहीं चाहते थे। विजय राजे ने अपनी जीवनी में इस पूरे प्रसंग के बारे में लिखा कि गांधी परिवार के एक नेता ने vasundhara raje से किस तरह खराब व्यवहार किया था। vasundhara raje ने गांधी परिवार के इस नेता से मुलाकात की थी तो वो उस दौरान नाराज हो गया था। वसु-, उसने vasundhara raje को अपमानजनक बातें कही, जिसका जिक्र विजय राजे ने अपनी जीवनी में किया है। बता दें कि आपातकाल के दौरान सिंधिया राजघराने के महल पर कई दिनों तक छापे की कार्रवाई चली थी। आयकर अफसरों और आबकारी विभाग के अफसरों ने कई दिनों तक सिंधिया पैलेस में छापेमारी की थी। महल में जगह-जगह गुप्त खजाने और तस्करी की आशंका में खुदाई की गई थी। विजय राजे सिंधिया ने अपनी जीवनी में लिखा कि आपातकाल के दौरान पड़े आयकर छापों में सब कुछ सीज कर दिया गया था। खातों को सीज करने से पूरा पैसा अटक गया था। कर्मचारियों को वेतन देने तक का संकट हो गया था। छापों में गायब हो गया था आधा किलो का सोना और सिक्के और म्यूजिक नोट। बता दें कि ग्वालियर में सिंधिया महल पर आपात, आपातकाल के दौरान कई दिनों तक छापों की कार्रवाई चली थी। महल में जगह-जगह खुदाई की गई थी और एक एक चीज को खोल कर देखा गया था। अफसरों को तस्करी कर सोने लाए जाने और गुप्त खजाने छिपाकर रखने का संदेह था, इसलिए कई दिनों तक पड़ताल चली थी।
विजय राजे सिंधिया ने लिखा कि सोने के भंडार के बारे में सरकार को पूरी जानकारी हर साल दी जाती थी और इसके बावजूद तस्करी के सोने का आरोप लगाया जा रहा था। बता दें कि सरकार को सोने के इसी भंडार से एक हज़ार तोला सोना दान दिया जाता था। हमारा सोना तस्करी का नहीं है, ये साबित करने में हमने नौ साल लगे, लगा दिए। इस दौरान शाहजहां के वक्त का एक सोना का आधा किलो वजनी सिक्का गायब हो गया। ये सबसे बड़ा सोने का सिक्का था जिसका Guinness book of world record में भी नाम था। जुड़े रहिए India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।